यूएस नेवी बिना हमारे परमिशन भारत के समुद्री सीमा में घुस आया। आखिर इसका मकसद क्या है और इसका भारत और यूएसए के रिलेशन पे आगे क्या परिणाम दिख सकता है? किसी भी देश के तट से 370 किलोमीटर का इलाका उसका ईईजेड यानी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन माना जाता है। इस इलाके में अगर किसी दूसरे देश को आना है तो उसे उस देश से परमिशन लेना पड़ता है। यूएसए ने बिना किसी परमिशन और नोटिफिकेशन के अपने सेवंथ फ्लीट को लक्षद्वीप के पास भेज दिया। सेवंथ फ्लीट यूएस नेवी का सबसे बड़ा फ्लीट है और ये वही फ्लीट है जिसे उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में भारत को डराने के लिए यूएस नेवी ने भेजा था। तो क्या अमेरिका ऐसा करके फिर से भारत को कोई संदेश देना चाहता है? यूएसए का कहना है कि वो इंटरनेशनल मैरीटाइम रूट के फ्रीडम को बनाए रखने के लिए ऐसे एक्सरसाइजेस पूरी दुनिया में करता रहता है और इसका किसी भी देश से कोई लेना देना नहीं है। हालाँकि भारत की तरफ़ से इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक नहीं आया है।